जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं हूं बैजनाथ और आप देख रहे हैं आप सभी का प्यारा यूट्यूब चैनल Examtakwarriors। साथियों, आज हम इस वीडियो सेशन में डिस्कस करने वाले हैं 2017 कट ऑफ की। जी हाँ साथियों, 2017 कट ऑफ की कि 2017 में कट ऑफ कितनी गई थी, इस पर डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे एक सवाल आता है कि क्या आईबी 2017 में कट ऑफ जारी की थी या नहीं। इसके एग्जाम्स है साथियों जो वो 2013 में, मैं बता रहा हूँ आप सभी को, वीडियो को अंत तक देखिएगा। 2013 में, 2014 में और 2017 में हो चुके हैं, ठीक है ना। इन तीनों का मेरे पास पेपर भी है। शाम तक मैं टेलीग्राम पर आईबी सक्सेस ग्रुप वाला जो टेलीग्राम उस पर शेयर करने वाला हूँ तीनों को, तीनों का। तो जो भी साथी को चाहिए भाई वो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें। और यहाँ पे बात करते हैं कि क्या आईबी 2017 का ऑफिशियल कट ऑफ जारी की थी, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। मैं तीन चार वेबसाइट का स्क्रीनशॉट लेकर रखा हूँ, दिखाने वाला हूँ आप सभी को। अंत तक बने रहिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पे आईबी से रिलेटेड यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी जा रही है आपको। यहाँ पे जो इसका एग्ज़ाम सिलेबस है साथियों, ये पता है, हम यहाँ पे एग्ज़ाम सिलेबस आप देखकर नहीं आए, लेकिन इसमें एक पॉइंट ऐसा है जो मैं बताना भूल गया था पिछले वीडियो में, तो उस पॉइंट को क्लियर करके मैं कट ऑफ की तरफ लेकर चल रहा हूँ आप सभी को, ठीक है ना। वो पॉइंट यहाँ पे है, यहाँ पे देखिएगा कि टोटल वैकेंसी का यहाँ पे टीयर वन, टीयर वन में दोस्तों टोटल वैकेंसी के टेन टाइम्स क्वालिफाई किए जाएंगे। टीयर वन में टोटल वैकेंसी के कितने टाइम, टेन टाइम्स जो है साथियों क्वालिफाई किए जाएंगे, और टीयर टू के लिए मतलब, और टीयर थ्री के लिए फाइव टाइम्स, कितने टाइम, फाइव टाइम्स जो है क्वालिफाई किए जाएंगे, जो कि मैं यहाँ पे, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। On the basis of their performance and normalization of marks in tier one exam, candidates would be shortlisted for tier two exam at ten times the number of vacancies. जितनी वैकेंसी है उसका टेन टाइम्स यहाँ पर दोस्तों क्या किया जाएगा, कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है। और नेक्स्ट स्टेज के लिए फाइव टाइम्स बुलाया जाएगा। ये तो हो गया यहाँ तक की बात। अब यहाँ पे आपको करना क्या, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है साथियों, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइए, और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो है आईबी, आईबी के लिए जितनी भी क्लासेज हैं, अपडेट्स हैं, सब मैं अपने चैनल पर ला रहा हूं। तो रिक्वेस्ट आपसे सब्सक्राइब जरूर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। आइए हम मुख्य मुद्दे की तरफ आ जाते हैं। अब यहाँ पे साथियों इस वीडियो को बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, जबकि मैंने ऑलरेडी इसका एक वीडियो बना रखा है। ज़रूरत इस बात की पड़ी साथियों, सबसे पहले मैं और किसी भी यूट्यूबर का यहाँ पे नाम नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है ना, किसी भी यूट्यूबर का नाम नहीं लेने वाला हूँ और नाम नहीं लूँगा, बस ये बता देना चाहता हूँ कि यार आईबी कभी भी कट ऑफ नहीं जारी करती है, ठीक है ना।
आईबी कट ऑफ कभी भी नहीं जारी करती है, तो आपने किस तरीके से बता दिया कि कट ऑफ इतना गया था। तो इस तरीके का काम मत करिए, ठीक है ना, यह एक फर्जी कार्य है। अगर आईबी कट ऑफ नहीं जारी करती है तो आपने किस बेसिस पर बताया कि भाई 65 गया था, 70 गया था, ये सब गलत बात है। इस तरीके का काम करके ना बच्चों का आप कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड करा सकते। बच्चों के यहाँ पे देखिए, यहाँ एक यहाँ पे एक यहाँ पे वेबसाइट का आज मैं 2-3 घंटे तक साथियों वेबसाइट पे सर्च किया कि क्या मतलब कहीं से भी क्लू मिल जाए, तो फिर मैं उस चीज़ को देखने का प्रयास कर रहा था, लेकिन कहीं से कुछ भी नहीं मिल पा रहा था कि आईबी मतलब 2017 का जो कट ऑफ था वो गया कितना था। क्योंकि यहाँ पे जो मुझे प्रूफ मिला हुआ वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, और उससे पहले वाले वीडियो भी मैंने दिखाया था। यहाँ एक वेबसाइट कट ऑफ बता रही है 65 68, यहाँ जनरल की ओबीसी का यहाँ पे है 60 65, एससी का 50 55 और एसटी का 50 टू 53। ये एक वेबसाइट है। लेकिन हम अगर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर मुझे क्या मिला, Ibacio cut off details. यहाँ पर क्या मिला, we have come to know that IB does not declare Ibacio exam cut off, ठीक है, यानी कि आईबी जो है एग्ज़ाम का कट ऑफ जारी ही नहीं करती है। अब सुरक्षा कारणों की वजह से बहुत सारे रीजन्स होते हैं जिसके कारण आईबी जो है कट ऑफ जारी नहीं करती है। अब भाई कट ऑफ तो यहाँ तो लिख दिया जारी नहीं करती है, अब आपने किस बेसिस पर बताया कि कट ऑफ इतना गया है? तो भाई अगर आपके पास, मैं उन उन यूट्यूबर को बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास प्रूफ है उस कट ऑफ का कोई ऑफिशियल, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ ना, आप वहाँ पर मुझे सेंड कर दीजिए, ठीक है ना। नहीं तो आप उस वीडियो को डिलीट कर दीजिए। अगर आपको कट ऑफ नहीं मिला तो आपने ये बताया कि भाई कि 2017 में इतनी कट ऑफ गई थी, किस बेसिस पर आपने बताया है कि इतनी कट ऑफ गई थी? या तो भाई प्रूफ दीजिए, या तो उस वीडियो को डिलीट करिए, या फिर प्राइवेट करिए, क्योंकि इससे ना, इससे नुकसान होता है। इससे आपका तो नुकसान नहीं होगा, आपके तो व्यूज आ जाएंगे, लेकिन कैंडिडेट्स का इससे नुकसान हो जाएगा। चलिए ठीक, यहाँ तक तो ठीक था। अब उन्होंने क्या बताया भाई कि हिंदी भी सिलेबस में है, तो यार कुछ इस तरीके से यूट्यूबर्स है जो हाँ, मतलब डीमोटिवेट बच्चों को करते हैं इस तरह का बताकर, हिंदी सिलेबस में है ही नहीं, हिंदी नहीं है। अब भाई आपने हिंदी किस बेस पर बताया भगवान जाने, और या तो आप जाने या तो भगवान जाने कि आपने हिंदी किस बेस पर बताया। अब यहाँ से थोड़ा सा हम और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एक चीज़ लिखा हुआ जो इम्पोर्टेंट है, when we discussed with many candidates, यहाँ लिखा जब हमने बहुत सारे कैंडिडेट से डिस्कस किया, who have cleared IBACIO exam, जिन्होंने IBACIO के एग्जाम क्लियर किया हुआ है, they have said that the expected cut off for general candidate is 65 to 70 percent। यानी कि जिनका भी ज्वाइन हो चुका, कुछ लोगों से बात हुई तो उन्होंने बताया जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है कितना है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो 65 टू 70 गई है। लेकिन आप किस तरीके से बता रहे हैं कि भाई हमको पता है, तो यार मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ आप इस तरीके से कट ऑफ बता के ना बच्चों को डीमोटिवेट मत करें, ठीक है ना। इस तरीके से कट ऑफ बताकर बच्चों को डीमोटिवेट मत करें। तो बस, और यहाँ पे बात करेंगे सेफ स्कोर की। मैं हमेशा ही यहाँ पे कह रहा हूँ सेफ स्कोर आपको सेवेंटी प्लस लेके चलना, मैं यहाँ कट ऑफ की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मैं ओनली सेफ स्कोर की बात कर रहा हूँ कि सत्तर प्लस आप लाएंगे तो सिलेक्शन के चांसेस हो जाएंगे, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी अधिक हैं, मतलब अधिक लोग फॉर्म को फिल करेंगे, क्योंकि इस वैकेंसी का काफ़ी लोग वेट कर रहे थे, ठीक है ना। तो बस कोई भी जानकारी अगर अधूरी हो, नहीं आपको पता है, तो टेलीग्राम ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से डिस्कशन ग्रुप भी बना दिया हूँ, खुद मिलकर आप लोग डिस्कस कर सकते हैं, किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो, ठीक है। तो यही बात थी जो कि बहुत सारे जो है यूट्यूबर्स इस तरह का करना गलत है भाई, आप लोग इस तरीके से ना करें। सिलेबस भी आपने देख ही लिया है। तो बस जो भी साथी हमसे नया जुड़ रहे हैं, कमेंट बॉक्स में एक बार जय हिंद जय भारत जरूर लिख दे, ठीक है ना। क्या लिखना है, जय हिंद जय भारत, ताकि हम अपने देश के लिए भी कुछ सोच सके और कुछ कर सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, और सभी साथियों को राधे राधे। और वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, और अपने दोस्तों में क्या करना है साथियों, शेयर करना, ठीक है ना। चलिए।